और बड़ी खबर आपको बता दें, जम्मू कश्मीर के kathua में सेना के सर्च ऑपरेशन का आज दूसरा दिन। आतंकी हमले में पांच जवानों के बलिदान के बाद सैन्य ऑपरेशन तेज कर दिया गया है। आतंकियों ने सेना की बस पर ग्रेनेड अटैक किया था। आतंकी हमले में एक जे सी ओ समेत पांच जवान शहीद हो गए थे, जबकि पांच जवान घायल हुए थे। घायलों का पठानकोट आर्मी अस्पताल में इलाज जारी है। काउंटर ऑपरेशन में पैरा कमांडोज की भी तैनाती कर दी गई है। और kathua से प्रदीप दत्ता हमारे सहयोगी ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए। प्रदीप, हमने अपने पांच जवानों को खोया है, पांच जवानों ने शहादत दी है। फिलहाल इस मामले में किस तरह से रेस्क्यू, किस तरह से ऑपरेशन चलाया जा रहा है?
देखिए, इस समय आपने बिल्कुल सही कहा, एक काउंटर टेरर ऑपरेशन जारी है। मैं इस समय बडनोटा के इलाके में हूं और मैं आपको दिखाता हूं, ये वो गाड़ी है जिस पर पाकिस्तानी आतंकवादियों ने कल दिन को घात लगाकर हमला किया था। और आप देख सकते हैं कि इस गाड़ी पे फायरिंग की थी। और देखिए उनकी स्ट्रेटजी आप देखिए, ये आप देख सकते हैं नीचे गोली लगी हुई है, इन्होंने टायर पंक्चर कर दिए और ये टायर पंक्चर करने के बाद जैसे ही गाड़ी रुकी उसके बाद उन्होंने एक ग्रेनेड फेंका। ग्रेनेड में जैसे ही जख्मी होते हैं लोग उसके बाद ये फायरिंग करना शुरू कर देते हैं। मैं आपको दिखाता हूं कि यहां पे आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इन्होंने ताबड़तोड़ फायरिंग करते रहे हैं। और ये जो बुलेट प्रूफ शील्ड है, ये देखिए, ये बुलेट प्रूफ शील्ड है, इस बुलेट प्रूफ शील्ड को भी चीर कर गोलियां अंदर चली गई। यानी कि इसका मतलब है कि आतंकवादी जो है स्टील कोटेड बुलेट का इस्तेमाल कर रहे थे। और ये हमला कल तीन बजे के करीब हुआ है। तो आतंकवादी बताया जाता है दो ग्रुप थे, यानी कि एक ग्रुप एक गाड़ी पर हमला करता है, दूसरा ग्रुप दूसरी गाड़ी पर हमला करता है। लेकिन ये क्विक एक्शन टीम की गाड़ी थी, इसमें जो जवान थे वो जल्दी नीचे उतरते हैं, उसके बाद वो जबरदस्त फायरिंग करते हैं, जिसकी वजह से आतंकवादी भागकर साथ के जंगल में चले जाते हैं। अभी आपको मैं दूसरी गाड़ी भी दिखाता हूं, वो करीब में आप देखेंगे सामने जो गाड़ी खड़ी है वो दूसरी गाड़ी है जिस पर हमला किया गया था। यानी कि आतंकवादी जो है पास के जंगलों में से नीचे आए, उन्होंने पूरी तरह से इस इलाके की रेकी की हुई थी, वो देख रहे थे कि ये रोज पेट्रोलिंग के लिए यहां से गाड़ी जाती है। जैसे ही कल ये गाड़ियां यहां से गुजर रही थी बडनोटा के इलाके से, ये जंगल के इलाके से नीचे आते हैं, ताबड़तोड़ फायरिंग करते हैं, एम्बुश लगाते हैं। एम्बुश की वजह से हमारे पांच जवान शहीद हो जाते हैं और पांच जवान जो है जख्मी हो जाते हैं। अब आप देख सकते हैं यहां भी आपको मैं गोलियों के निशान दिखाता हूं। देखिए किस तरीके से इन्होंने गोलियां चलाई हैं, गोलियां यहां पे अंदर चली गई हैं। और ये पिछले एक महीने में यह पांचवा हमला हमने देखा। ये सिलसिला जो है शुरू हुआ था नौ जून को, जब इन्होंने वैष्णो देवी यात्रियों पर फायरिंग की थी जो कि शिवखोड़ी से आ रहे थे। अब माथा टेकने के बाद उस समय इन्होंने फायरिंग की थी, जिसमें एक ड्राइवर मर जाता है, नौ के करीब यात्री मारे जाते हैं, तैंतीस के करीब जख्मी होते हैं। उसके बाद हीरानगर एरिया में जाके गांव पे हमला करते हैं, जिसमें दो आतंकवादी मारे जाते हैं, एक सी आर पी एफ का जवान भी शहीद होता है। फिर छतरगला इलाके डोडा में, उसके बाद गंदों के इलाके, और यह पांचवा अटैक है। ये पहली बार नहीं है जब इन्होंने एम्बुश लगाने की कोशिश किया। इसी साल हमने देखा कि उन्होंने एयरफोर्स की कॉन्वाई पर भी हमला किया था, जिसमें एक एयरफोर्स का जवान शहीद हुआ था।
जी,
इस समय ये देखिए काफी मुश्किल खतरनाक टेरेन है, ये आसान टेरेन नहीं है।
और इसीलिए प्रदीप, पूरा देश कहता है कि इन आतंकियों का पक्का इलाज होना जरूरी है और जब भी इस तरह के ऑपरेशन होते हैं तो पूरा देश उससे टकटकी लगाए देखता है कि कैसे आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन अंजाम दिया जा रहा है।
आप इस टेरेन को देखिए।
फिलहाल प्रदीप, शुक्रिया आपका, आपने जो जानकारी दी। आगे भी आपसे तमाम अपडेट्स हम लेते रहेंगे। और यहाँ।
For more of such videos, do like, share and subscribe to E T Now Swadesh.